एक ऐसी मूवी जो आपका शुरू से लेकर आखिर तक अपने साथ कनेक्ट करके रखे और आपका उसके अंदर इतना सस्पेंस क्रिएट हो जाए कि ये जानने की इच्छा हो कि यार ये सारी चीजें हो कैसे रही हो, तो भला ऐसी मूवी को मिस कौन करना चाहेगा। तो आज की इस वीडियो में बात करूंगा the prestige movie के बारे में जो 2006 में आई थी और इस मूवी के कर्ता धर्ता हैं Christopher Nolan, यानी आप इस मूवी को एक तरीके से दिमाग खर्च करने वाली मूवी कह सकते हो। और साथ ही साथ इस मूवी में चार चांद लगाने के लिए आ रहे हैं दो मेन किरदार जो हैं Christian Bale और एक है Hugh Jackman. अगर आप लोगों ने मूवी देखी हुई है, एक्समैन की जो मूवीज हैं उसके अंदर वोल्वरिन का किरदार देखा हुआ है और बैटमैन की वो तीनों मूवीज अगर देखी हुई है तो आप लोग इन दोनों के परफॉर्मेंस से अच्छे खासे से वाकिफ हो। तो मूवी की कहानी की बात करते हैं। दो व्यक्ति जो हैं अल्फ्रेड और रॉबर्ट, जो एक जादूगर के असिस्टेंट्स यानी सहायक होते हैं, वहां पर वो स्टेज पर जाते हैं और परफॉर्म करते हैं। तो यहां पर ये दोनों काफी टाइम से एक ही ट्रिक कर रहे हैं। तो अल्फ्रेड के मन में यह आता है कि यार एक अलग सी ट्रिक करने की कोशिश की जाए, अलग सी ट्रिक नहीं, एक अलग सी गांठ लगाने की कोशिश की जाए। तो यहां पर जब वो उसके दिमाग में ये चलता है क्योंकि वो एक ही गांठ लगा लगा के बोर हो चुका है, तो अगली बार जब वो स्टेज पर जाते हैं दोनों रॉबर्ट और अल्फ्रेड, जब जादूगर इनको बुलाता है, जब ये मूवी देखोगे आप लोगों को समझ में आएगा कि जब जादूगर होते हैं उनकी पहले से क्या चाल होती है, कैसे कैसे ये व्यक्तियों को चुनते हैं। तो जब ये दोनों जो है वो स्टेज पर जाते हैं और अल्फ्रेड इस बार कुछ अलग सी गांठ लगा देता है जिसके कारण जो है वो रॉबर्ट की वाइफ की डेथ हो जाती है। अब रॉबर्ट इस चीज का सारा जिम्मा जो है वो अल्फ्रेड को दे देता है, मतलब कि तेरी वजह से ही मेरी वाइफ की डेथ हुई है। इस करके दो दोस्त अब दुश्मन में बदलते हैं और बड़े बड़े जादूगर भी बनते हैं। लेकिन जादूगर बनने के बाद इन दोनों की दुश्मनी जो है भाई साहब वो कंटिन्यू रहती है। एक दूसरे की ट्रिक को, एक दूसरे की ट्रिक में टांग अड़ाना कि भैया ये जो है ट्रिक वो ऐसे कर रहा है, आपकी आंखों में धूल ऐसे झोंक रहा है, तो ये सारी चीजें इसके अंदर चलती रहती हैं। और सबसे बढ़िया बात इस मूवी की शुरुआत में ही है, जैसे ही आप इस मूवी को देखना शुरू करते हो तो आपका इंटरेस्ट इसमें ऑटोमेटिकली बन जाएगा, क्योंकि जिस वे से इसको रिप्रेजेंट किया गया है कि ये 19 मतलब कि 19वीं शताब्दी का टाइम दिखाया गया है इसके अंदर, तो वहां पर जो कॉस्ट्यूम, जो मेकअप, अलग अलग ट्रिक यूज करना, उनके पीछे का रीजन भी देते हैं ये भैया एक जादूगर कैसे जादू करता है, और वो उसकी जानने की हमें जो इच्छा होती है कि यार इसके पीछे क्या तरीका था, इसने जो ऐसा जादू कर दिया। तो वो जो चीज है हमें इस पूरी मूवी को, मतलब पूरी मूवी के साथ हमें कनेक्ट करके रखती है आखिर तक। अब जब दोनों दोस्त जो है वो दुश्मन बनते हैं तो उनकी जब जर्नी स्टार्ट होती है कौन सबसे बड़ा जादूगर है, तो वहां पर अल्फ्रेड के पास एक ऐसी ट्रिक होती है कि भैया उसको देखकर रॉबर्ट पागल हो गया है, ऑब्सेस्ड हो गया है, ये देखकर यार इस इंसान के पास ये ट्रिक कैसे, ये कैसे वर्क कर रहा है। होता है कि एक जादूगर दूसरे जादूगर को जानने की कोशिश करता है कि यार एटलीस्ट इसने ये ट्रिक करने की कोशिश कैसे की है, उसको तो पता ही होता है क्योंकि दोनों एक साथ रहे हैं, लेकिन यहां पर वो इतना ऑब्सेस्ड हो गया इस ट्रिक को लेकर उसको कोई भी सुराग नहीं मिल पा रहा है कि यार ये कर कैसे रहा है, और लेकिन इस चीज के कारण वो हदें बहुत ज्यादा पार कर जाता है। और जैसा जो शुरुआत में जैसे एक्साइटमेंट सस्पेंस बनती है, एट the and जाते जाते वहां पर हॉरर की फीलिंग भी आने लग जाती है, क्योंकि जिस तरीके से यहां पर आगे चीजें होने लगती हैं तो यार देखो वो चीजें तो मैं बता नहीं सकता, काफी ज्यादा भयानक होती हैं। एक जादूगर कभी भी अपनी जादू की ट्रिक नहीं बताता, उसके लिए वो पूरी दुनिया के सामने एक अलग ही व्यक्ति बनकर रहता है, एक मखौटा पहनकर रहता है, जिससे उसको बहुत तकलीफ भी होती है, बहुत दर्द भी सहता है, लेकिन जब वो ट्रिक करता है वो सारी चीजें वो उस ट्रिक में हेल्प करती हैं। और जैसा कि इस मूवी में बताया गया है कि एक जादू की तीन स्टेज होती हैं। पहली होती है प्ले, जिसके अंदर आपको जादूगर कोई चीज दिखाएगा, कोई जिंदा चीज दिखाएगा और आपको चेक करने को कहेगा। फिर सेकंड स्टेज आती है टर्न, उस चीज को वो किसी चीज में कन्वर्ट कर देगा या गायब कर देगा, आपके दिमाग मतलब बत्तियां गुल हो जाएंगी ये देखकर, यार इसने ये चीजें की कैसे हैं, और आप जानना चाहोगे कि वो सीक्रेट क्या है। और तीसरी स्टेज आती है the prestige, जो बहुत इंपॉर्टेंट स्टेज कही गई है इस मूवी के अंदर। एल्फ्रेड के पास जो ट्रिक है, आप अगर इस मूवी को देख रहे हो पूरे फोकस के साथ तो शायद आप लोग कहीं ना कहीं वो पता लगा पाओगे, लेकिन एक डाउट में रहेगा यार ये इंसान ये वाली चीज कैसे कर पा रहा है, एट the end भाई ये चीज नहीं जान पाओगे। मैं यार देखो कहता कहता रुक गया कि वो वाली चीज, क्योंकि वो स्पॉइलर आ जाता है। अब वो जो डाउट है जब आपके सामने वो खुलता है, जैसे जैसे मूवी आगे बढ़ती है, आप जानकर हैरान हो जाओगे यार इस इंसान ने अपनी हदें कितनी पार कर रखी थी, कैसे ये चीजों को जी रहा था, कैसे कैसे ये चीजों को सह रहा था ताकि ये वाली जो ट्रिक है कामयाब हो पाए। और अब तक जो टाइम था वो चल रहा था एल्फ्रेड का, अपनी ट्रिक से काफी ज्यादा वो फेमस हो रहा था, लेकिन रॉबर्ट भी इससे पीछे कहां रहने वाला था, वो भी अपना टाइम लेके आता है और वो ऐसी ट्रिक लेके आता है जहां पर एक वक्त ऐसा था कि रॉबर्ट जो पागल था, ऑब्सेस्ड था एल्फ्रेड की ट्रिक जानने के लिए, अब एल्फ्रेड उल्टा हो चुका है, एल्फ्रेड जानने के लिए मतलब बेताब है यार रॉबर्ट ये वाली ट्रिक कैसे करा, क्योंकि उससे काफी ज्यादा बेटर वो ट्रिक करने लग रहा था। कहीं ना कहीं आप लोग इन ट्रिक का शायद थोड़ा बहुत अंदाजा लगा पाए, लेकिन जब इनके पीछे का राज खुलता है वो आप बिल्कुल भी इसका अंदाजा नहीं लगा पाएंगे कि कितना ज्यादा भयानक है। तो इस मूवी में सारी जो चीजें हैं जैसे screen play, performance, makeup, dressing, सारी चीजें बहुत बढ़िया हैं। परफॉर्मेंस तो ऑलरेडी मतलब मैंने जैसे कहा कि दो मेन किरदार, उन्होंने तो चार चांद लगा दिए। और सच कहूं इस मूवी को देखने का रीजन मेरा ये दो ही कलाकार थे, क्योंकि यार मैंने वोल्वरिन को बहुत ज्यादा देखा हुआ है, इनकी मूवीज के अंदर बहुत मुझे ज्यादा पसंद है। और यहाँ पर जो बैटमैन की मूवीज मैंने देखी है वो ट्रायोलॉजी, बैटमैन ट्रायोलॉजी, बिगनिंग और डार्क नाइट राइजेस, तो ये वाली जो मूवीज मैंने देखी हुई है काफी ज्यादा पसंद थी। तो जब इन दोनों को मैंने इस मूवी में देखा तो मेरा मन कर गया यार ये मूवी देखनी है। और साथ ही साथ इसके अंदर जो जॉनर डाला गया है साइंस फिक्शन का, वो भी आप लोगों को काफी ज्यादा हैरान करने वाला है, क्योंकि इसके अंदर जो साइंटिस्ट है टेस्ला, उनके बारे में भी यहाँ पर थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत क्या अच्छी खासी झलक दिखाई गई है। टेस्ला कौन है गूगल कर लेना, पता चल जाएगा। इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इंजीनियर है, काफी ज्यादा एक फ्यूचरिस्टिक उनकी दृष्टि रही है। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 9.5 आउट ऑफ 10 सर। अगर आप लोगों को ये मूवी देखनी है तो netflix पर जाकर आप लोग इसको देख सकते हैं। हिंदी में आप लोगों को डब मिल जाएगी, तो इससे डरने वाली कोई बात नहीं कि हिंदी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, सारी चीजें वहां पर आपको मिलने वाली हैं। ओके, अगर किसी ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो जाकर देखो यार, बहुत बढ़िया चीज आप मिस कर रहे हो। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।